हम बात कर रहे हैं IFCI की। अगर आज के दिन की बात करें तो हमको इसमें चार परसेंट के ऊपर के अपसाइड के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। इससे पहले वीडियो में हमने डिस्कस किया था 44 के लेवल को टारगेट के तौर पर, और 44 के ब्रेकआउट के बाद भी हमने 48 के टारगेट को डिस्कस किया था। लेकिन हम देख सकते हैं स्टॉक ने 48 तक का टारगेट दिखाया, सॉरी 44 तक के टारगेट दिखाए। market के गिरावट के साथ यहाँ भी हमको सेलिंग देखने के लिए मिली है, यहाँ हमको सेलिंग आते हुए नज़र आ रही है, लेकिन उतना बड़ा सेलिंग हमको देखने के लिए नहीं मिल रहा। स्टॉक ऊपर की ओर ही नज़र आ रहा है, लेकिन market अब गिरावट का सिग्नल दे रहा है, तो थोड़ा सा इंतज़ार करना है। स्टॉक ने जहां क्लोजिंग दी है 40 का लेवल इमीडिएट सपोर्ट लेवल इसका 40 का लेवल, और इसको ब्रेकडाउन कर जाता है तो हमको फिर इसमें 34 तक का फॉल देखने के लिए मिल सकता है। हम देख सकते हैं इससे पहले 34 पे रिजेक्शन फेस किया, ब्रेकआउट दिया है तो हमको लगातार तेज़ी देखने के लिए मिले, 44 तक के टारगेट देखने के लिए मिले। लेकिन अभी फ्रेश एंट्री के लिए थोड़ा इंतज़ार करना है। ब्रेकआउट 44 के लेवल के ब्रेकआउट के ऊपर पोजीशन बनाना ठीक रहेगा, क्योंकि जिस तरह से market सिग्नल दे रहा है, अगर जंप आता है 42 तक का हमको जंप देखने के लिए मिल सकता है कल के डेट में, और 42 के लेवल से इस लो को ब्रेकडाउन कर जाता है तो वैसे कंडीशन में फिर हमको यहाँ लो और लो पैटर्न देखने के लिए मिल सकता है, गिरावट देखने के लिए मिल सकती है। फिर हमको 34 तक का भी फॉल इसमें देखने के लिए मिल सकता है। इसलिए थोड़ा इंतज़ार करना है, स्टॉक को सस्टेन होने देना, या तो 44 का लेवल के ब्रेकआउट का इंतज़ार, या तो फिर स्टॉक को सस्टेन होने देना है, सस्टेन होने का इंतज़ार करना है, तो फिर वैसी कंडीशन में पोजीशन बनाई जा सकती है।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो जो है एजुकेशन पर्पज़ के लिए, कोई बाय और सेल की सलाह नहीं है।